और मेरे भाइयों कैसे आप सभी, उम्मीद करता हूँ बहुत ही अच्छे। आज वीडियो बहुत ज़्यादा मोस्ट इंपॉर्टेंट और इंटरेस्टिंग होने वाला है, क्योंकि मैं आज आपको बताने वाला हूँ beo ऑफिसर बनने के लिए योग्यता क्या होती है, एज लिमिट क्या होती है और उसको बनने का क्या क्राइटेरिया है, कौन सा स्ट्रीम लेकर आप पास कर सकते हैं, उसके बाद कौन सा एग्जाम देना पड़ता है और सारी चीज़ों के बारे में जानेंगे। तो वीडियो में एंड तक बने रहे, टॉपिक ध्यान से सुनना और समझना जब आपको पता चलेगा। तो let get started our video. Channel को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब जरूर कर लो। तो beo ऑफिसर के लिए योग्यता की बात करें, मतलब एज लिमिट की बात करें तो 21 साल से लेकर 40 साल तक होता है। और आरक्षण वर्ग के जो उम्मीदवार होते हैं उनको छूट मिलता है, जैसे कि ओबीसी, एसटी और एससी कैटेगरी वाले उम्मीदवार को आपको छूट दिया जाएगा। और beo kaise bane, मतलब इसका पूरा प्रखंड शिक्षा परिषद आप कैसे बन सकते हो, मतलब beo का full form आप जानते होंगे, जैसे प्रखंड शिक्षा परिषद मतलब आप ऑफिसर बोल सकते हो, प्रखंड शिक्षा ऑफिसर। उसके आपके पूरा आपको बताता हूँ एजुकेशन क्वालिफिकेशन। पहले आपको 12वीं क्लास कंप्लीट करनी पड़ती है, किसी भी स्ट्रीम से आप कर सकते हैं। और उसके बाद आपको मान्यता प्राप्त बोर्ड से आपको ट्वेल्थ कंप्लीट करने के बाद आपको स्नातक कंप्लीट करना पड़ता है, किसी भी मान्यता प्राप्त यूनिवर्सिटी से आपको स्नातक मतलब ग्रेजुएशन कंप्लीट करना पड़ता है। ग्रेजुएशन कंप्लीट करने के बाद आपको बीएड की डिग्री लेना जरूरी होता है। बीएड की डिग्री आपको लेना बहुत ज़्यादा अनिवार्य है, तभी जाके आप आगे कार्य कर सकते हैं। बीएड की डिग्री कंप्लीट करने के बाद आपको एलटी की डिग्री होती है, वो आपको प्राप्त करना पड़ता है। ये आपको गवर्नमेंट के थ्रू मिलता है, आप वहाँ से पढ़ाई करके गवर्नमेंट के थ्रू ले सकते हो एलटी की डिग्री। उसके बाद एलटी की डिग्री लेने का beo पोस्ट के लिए अप्लाई कर सकते हैं। अप्लाई का प्रोसेस ये है कि समय समय पर प्रखंड शिक्षा परिषद के लिए आपको अप्लाईमेंट नोटिफिकेशन जारी किया जाता है। जब beo रिक्वायरमेंट के लिए एप्लीकेशन आप फॉर्म फिल कर सकते हैं, समय समय पर आवेदन निकलता है, वहां से आप फिल कर सकते हैं। Block Education Officer के लिए भर्ती सिविल सर्विसेज एग्जामिनेशन के माध्यम से कराया जाता है। सिविल सर्विसेज एग्जामिनेशन मतलब एसएससी के, सीएससी के एग्जाम आपको कराया जाता है, वहां से आप क्लियर कर सकते हैं। एप्लीकेशन फॉर्म भरने का सिविल सर्विसेज एग्जामिनेशन पास करना होगा। सिविल सर्विसेज एग्जाम पास करने का आपको लोक सेवा आयोग के द्वारा पीसीएस, स्टेट पीसीएस जो होता है वो आपको क्लियर करना पड़ता है। सबसे पहले आपको प्रारंभिक परीक्षा होता है, फिर मेंस एग्जाम होता है, फिर आपको मेडिकल चेकअप होता है। मतलब प्रारंभिक परीक्षा की बात करें तो आपको इसमें कुल 120 प्रश्न में से 300 अंक के होते पूछे जाते हैं, जिसमें ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चन होते हैं। 2 घंटे का समय मिलेगा आपको प्रारंभिक परीक्षा में। अब हम बात कर ले मुख्य परीक्षा के मेंस एग्जाम की, तो मुख्य परीक्षा में आपको दो दो प्र, दो पेपर होते हैं, जिसमें आपको 200-200 अंक के क्वेश्चन पूछे जाते हैं। कुल मान्यता प्राप्त 400 अंकों का होता है, जिसके पेपर वन में सामान्य ज्ञान और करंट अफेयर से कुल 200 प्रश्न पूछे जाते हैं। ऑब्जेक्टिव टाइप के क्वेश्चंस होते हैं। ये पेपर सेकंड की बात करें तो हिंदी और हिंदी निबंध का प्रश्न पूछे जाते हैं। कुल 200 अंक के होते हैं, जिसमें 40 दीर्घ क्वेश्चन भी होते हैं। दीर्घ क्वेश्चन प्रश्न पूछे जाते हैं, उसमें आपको क्लियर करना होता है।
प्रारंभिक परीक्षा और मुख्य परीक्षा पास करने का आपको मेडिकल टेस्ट देना होता है। जो उम्मीदवार मुख्य परीक्षा का सफल हो जाता है वही मेडिकल दे सकता है। मतलब जब आप प्रारंभिक परीक्षा पास कर लेते हैं तभी आप मुख्य परीक्षा में जा पाएंगे और मुख्य परीक्षा क्लियर करने के बाद ही आप मेडिकल में जा सकते हैं। मेडिकल क्लियर करने के बाद आपको एक BEO ऑफिसर बना दिया जाता है, Block Education Officer आपको बना दिया जाता है। तो ये थी पूरी योग्यता जो कि मैंने आपको बता दिया। अगर यहाँ तक वीडियो बने हो तो thanks for watching this video, like this video, share this video, subscribe this channel. Thank you so much guys.